Hello everyone, library educator channel पर आपका स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, library एंड इंफॉर्मेशन साइंस के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं और इसमें गाइडेंस की भी कमी है। इसीलिए मैं आपके लिए नया कोर्स शुरू करने जा रही हूँ, जो आपको BLIS course plus other competitive exams जैसे कि KVS, NVS, Bihar librarian and many more exams के लिए बेनिफिट देगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि KVS और DSSSB की वैकेंसीज अपकमिंग हैं। DSSSB का तो हाल फ़िलहाल में ही कैलेंडर भी जारी हुआ है, लेकिन उसके अंदर नॉन टीचिंग वैकेंसीज नहीं हैं। लेकिन उसके बाद भी पूरी उम्मीद है कि DSSSB की वैकेंसी जल्द ही पब्लिश होगी। exam पैटर्न की हम बात करें तो दोनों ही exam पैटर्न काफ़ी सिमिलर हैं। DSSSB में DSSSB में English, reasoning, general studies, Hindi and subject concerned आता है, जो कि सिमिलर KVS के exam में भी आता है। DSSSB में maths और KVS में कंप्यूटर थोड़े अलग सब्जेक्ट्स हैं, जिसके लिए हमें DSSSB में maths के लिए अलग से मेहनत करनी होगी और KVS में कंप्यूटर के लिए अलग से मेहनत करनी होगी। हम exam strategy की बात करें तो नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस हम देखते हैं कि कौन से पेपर में कौन कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं और कितने मार्क्स के आ रहे हैं। इसमें हम देखते हैं कि DSSSB में रीजनिंग के 20 क्वेश्चंस आते हैं, जो कि 20 ही मार्क्स के होते हैं। इसी तरह KVS में भी 10 क्वेश्चंस आते हैं, जो कि 10 मार्क्स के होते हैं। रीजनिंग के अंदर हम coding, decoding, calendar, dies, blood relation जैसे सब्जेक्ट्स, जैसे चैप्टर्स हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं maths. KVS के अंदर तो maths नहीं आता, लेकिन DSSSB में ये बहुत अच्छा स्कोर है maths का। नंबर ऑफ क्वेश्चंस है 20 and marks is also 20। के DSSSB के अंदर जितने क्वेश्चन हैं उतने ही मार्क्स हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं आगे English की। English DSSSB के अंदर ट्वेंटी क्वेश्चंस आते हैं जो कि ट्वेंटी ही मार्क्स के होते हैं। इसी तरह KVS में भी टेन क्वेश्चंस आते हैं जो कि टेन ही मार्क्स के होते हैं। English के, English में हम article, verb, noun, adverb etcetera topics को हम पढ़ते हैं और साथ ही इसमें ग्रामेटिकल एरर्स को हमें बहुत ध्यान देना होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हिंदी की। DSSSB और KVS दोनों में ही हिंदी आती है। DSSSB में ट्वेंटी क्वेश्चंस आते हैं जो कि ट्वेंटी ही मार्क्स के होते हैं। इसी तरह KVS में भी ट्वेंटी क्वेश्चंस आते हैं, सॉरी टेन क्वेश्चंस आते हैं जो कि टेन ही मार्क्स के होते हैं। हिंदी के अंदर हम रस, छंद, अलंकार, संज्ञा, विशेषण जैसे टॉपिक्स को हम पढ़ते हैं। जनरल स्टडीज़, जनरल स्टडीज़ में हम देखें तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस, इकोनॉमिक्स जैसे सब्जेक्ट्स आते हैं। DSSSB के अंदर ट्वेंटी क्वेश्चंस आते हैं जनरल स्टडीज़ के जो कि ट्वेंटी ही मार्क्स के होते हैं। KVS में टेन क्वेश्चंस आते हैं जो कि टेन ही मार्क्स के होते हैं। जनरल स्टडीज़ एक ब्रॉड एरिया है, इसीलिए इसके अंदर ही, जनरल स्टडीज़ के अंदर ही हमें करंट अफेयर्स भी पढ़ना होता है। करंट अफेयर्स का पोर्शन भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कंप्यूटर की। तो DSSSB के अंदर कंप्यूटर नहीं आता, लेकिन KVS के exam में कंप्यूटर के टेन क्वेश्चंस आते हैं जो कि टेन ही मार्क्स के होते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं सब्जेक्ट कंसर्न्ड। सब्जेक्ट कंसर्न्ड में library से रिलेटेड होता है, ये library से रिलेटेड हमारा होता है। यहाँ पर कोर्स से रिलेटेड ही प्रश्न पूछे जाते हैं। ये हमारा स्कोरिंग पॉइंट होता है, इसीलिए हम इसे मोर देन मार्क्स अचीव करने की कोशिश करेंगे। DSSSB के अंदर क्वेश्चन हंड्रेड हैं जो कि हंड्रेड ही मार्क्स के हैं। KVS में भी सेम पैटर्न है कंसर्न, सब्जेक्ट कंसर्न्ड का हंड्रेड क्वेश्चंस हैं जो कि हंड्रेड ही मार्क्स के होते हैं।
नेक्स्ट है हमारा negative marking, most important part of this video, negative marking, जो कि KVS और DSSSB दोनों में ही सेम है। 0.25 की हमारी नेगेटिव मार्किंग होती है दोनों ही पेपर के अंदर। इसके लिए मैं आपके लिए इस पूरी strategy के लिए मैं आपको daily news events plus BLIS course related videos plus library से रिलेटेड जितनी भी वैकेंसीज आती हैं उसकी अपडेटेड वीडियोस आपको लगातार वीडियो सेशन में अपडेट इन्फॉर्म करती रहूँगी। गाइस, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe my channel, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे से, हमारे साथ जुड़ सके। Thank you guys.